पिछले वीडियो में हमने PIR सेंसर की वर्किंग समझी थी कि PIR sensor motion detecting sensor है। जब भी इसके आगे कोई मोशन होता है, ये एलईडी जो है ये जल जाती है। इस वीडियो में हम PIR सेंसर को micro:bit से कैसे कनेक्ट करते हैं ये समझते हैं। जो हमारा बेसिक लॉजिक होगा वो ये होगा कि जब भी PIR sensor motion detect करेगा और उसकी ये जो सिग्नल पिन है वो ऑन हो जाएगी, या उसको कहते हैं कि वो हाई हो जाएगी। हाई का मतलब है कि कंप्यूटर्स जो हैं वो बाइनरी में काम करते हैं, वन या ज़ीरो। तो वन का मतलब है कि वो जो पर्टिकुलर पिन है वो हाई है या ऑन है, और ज़ीरो का मतलब है कि वो पिन लो है या ऑफ है। तो जब यहाँ मोशन होगा तब ये सिग्नल पिन PIR सेंसर की ये लाइव हो जाएगी, ये ऑन हो जाएगी, और हम ये जो सिग्नल है हम इसको एलईडी में देने के बदले हम इसको लेट्स से ये जो GPIO पिन है, general purpose input output pins जो हैं micro:bit में, उसमें पिन नंबर ज़ीरो में देंगे और हम ग्राउंड को ग्राउंड से कनेक्ट करेंगे। और उसके बाद हम पहले लेवल पर हम ये कर सकते हैं कि अगर मोशन डिटेक्ट होगा तो हम कहेंगे कि ये जो micro:bit में एलईडीज़ हैं इसमें कोई एक पर्टिकुलर पैटर्न बने, और अगर मोशन नहीं डिटेक्ट हो रहा है तो पैटर्न कुछ और हो। तो पहला हम ये प्रोजेक्ट करेंगे और दूसरे प्रोजेक्ट में हम, जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देखा था, मैंने एक कासल बनाया था जिसमें जो दरवाज़ा था वो मोशन सेंसिंग पे डिपेंडेंट था। तो हम वो दरवाज़ा कैसे बनाया था ये सीखेंगे। उसके लिए हम इसमें एक सर्वो मोटर अटैच करेंगे। तो ये पहला प्रोजेक्ट बनाने के लिए हम micro:bit को अपने ब्रेडबोर्ड से कनेक्ट करते हैं। तो इस प्रोजेक्ट के लिए हमारे को ये रजिस्टर और एलईडी नहीं चाहिए। तो micro:bit में मैं ग्राउंड पिन को इस क्रोकोडाइल क्लिप से कनेक्ट करके ये जो लीड है इसको मैं ग्राउंड की जो हमारी ब्रेडबोर्ड में रेल थी उसमें डाल रहा हूँ, और उसके बाद मैं एक पिन ज़ीरो पे एक और लीड लगा रहा हूँ और इस लीड को मैं कनेक्ट कर रहा हूँ जो PIR सेंसर की सिग्नल पिन थी उससे। तो मैंने ये सिग्नल पिन को A15 में डाला और मैं ज़ीरो से आती हुई जो लीड है इसको मैं E15 पे डाल रहा हूँ। तो अब ये आपस में जो है ये कनेक्ट हो गई हैं। और अब हम एक छोटा सा प्रोग्राम लिखते हैं कि जब इसको, जब मोशन डिटेक्ट होगा और ये सिग्नल पिन जो है ये हाई होगी तो हमारे micro:bit को पता चलेगा और उसके हिसाब से हम micro:bit में कुछ एलईडीज़ का पैटर्न बदलेंगे।
तो मैं मेक कोड वेबसाइट पे जा रहा हूँ, make code dot microbit dot org. यहाँ न्यू प्रोजेक्ट शुरू कर रहा हूँ, PIR टेस्टिंग प्रोजेक्ट का नाम दे रहा हूँ। और हमारे को इस प्रोग्राम के लिए ये ऑन स्टार्ट ब्लॉक नहीं चाहिए, हम केवल फॉरएवर वाला जो प्रोग्रामिंग ब्लॉक है वो यूज़ करेंगे। उसके बाद हम लॉजिक में जाके एक इफ़ देन एल्स का कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहे हैं और हम लॉजिक में जाकर ही एक कंडीशन चेक कर रहे हैं इक्वालिटी की, और फिर हम एडवांस में जाके पिन्स में जाके डिजिटल रीड की, की कमांड ला रहे हैं और हम कह रहे हैं कि if digital read on pin P zero is equal to one, यानी कि जो ये signal pin P I R sensor से आ रही थी अगर वो हाई होगी तो वो जो हमारी ज़ीरो पिन है उसको हाई करेगी। तो हम कह रहे हैं कि अगर ये हाई होगी तो एलईडी का एक पर्टिकुलर पैटर्न बनेगा और अगर ये लो होगी यानी कि कोई मोशन नहीं हो रहा होगा तो कोई और पैटर्न बनेगा। तो हम यहाँ पर फिर बेसिक में जाके शो आइकॉन ला रहे हैं और हम कह रहे हैं कि अगर डिजिटल पिन हाई है यानी कि मोशन डिटेक्ट हुआ है तो हम ये टिक का जो आइकॉन है ये दिखाएंगे, और अगर जो PIR सेंसर की सिग्नल पिन है वो लो है यानी कोई मोशन डिटेक्ट नहीं हुआ तो हम ये क्रॉस का जो आइकॉन है ये दिखाएंगे। फिर मैं micro:bit को अपने लैपटॉप से यूएसबी से कनेक्ट कर रहा हूँ और ये जो यूएस ये जो मेरा micro:bit है ये ऑलरेडी पेयर्ड है आ, मेरे लैपटॉप के साथ। तो मैं यहाँ जाके कह रहा हूँ download this program to micro:bit. तो हम थोड़ा सा सेंसर को स्टेबलाइज होने देते हैं और अभी जैसा आप देख रहे हो कि क्योंकि कोई भी PIR सेंसर कोई मोशन नहीं डिटेक्ट कर रहा है तो हमारे पास ये क्रॉस का जो आइकॉन है ये लाइट अप हो रहा है। और अगर मैं इसमें कुछ मोशन करता हूँ तो इमीडिएटली मोशन डिटेक्ट हुआ और हमारे को ये टिक का जो एलईडी आइकॉन था ये मिल गया, क्योंकि इसकी सिग्नल पिन हाई हुई और वो सिग्नल पिन ने हमारे जो ज़ीरो में लगी लीड थी इसको हाई किया। एक बार और टेस्ट कर लेते हैं। तो ये जो है इस तरीके से हम अपना micro:bit motion sensor से कनेक्ट कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट लेवल में क्या करना चाहते हैं कि ये बात ठीक है कि PIR सेंसर ने मोशन डिटेक्ट किया, उसकी वजह से ये सिग्नल पिन हाई हुई, और अभी हम केवल LEDs को कर रहे थे चेंज कर रहे थे। अब हम चाहते हैं कि हम कुछ करें कि जब मोशन डिटेक्ट हो तो जैसे मान लिया जाए अलार्म बज जाए, या आप अगर अपने कमरे में मोशन डिटेक्टिंग लाइट्स लगाना चाहते हैं तो हम यहाँ से पिन वन पे एक और वायर जोड़ के उसको एक लाइट पर दे सकते हैं, तो वो लाइट तब ऑन होगी जब भी मोशन डिटेक्ट होगा, या हम उस पर अलार्म बजा सकते हैं। इस केस में हम एक सर्वो मोटर लगाएंगे, क्योंकि जैसा आपने देखा था जो मैंने एक वीडियो बनाया था, एक कासल में कोई जा रहा है तो उस कासल का दरवाज़ा जो है वो अपने आप खुल रहा है। तो वो मैंने यहाँ पर इस तरीके से बनाया था कि मेरे पास एक ये सर्वो मोटर है और उस सर्वो मोटर से मैंने ये एक दरवाज़ा जैसा जो था इसको कनेक्ट किया था। तो सर्वो मोटर की ख़ास बात क्या है कि जो ऑर्डिनरी डीसी मोटर होती है वो कंटिन्यूसली घूमती है और उसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते, पर सर्वो मोटर पे हम कंट्रोल कर सकते हैं कि ये जो टर्न हो ये कितने डिग्री टर्न हो। तो सर्वो मोटर की जो वायर, जो जो पिन आउट है, जो वायर्स या लीड्स इससे बाहर आती हैं वो same as PIR sensor हैं। तो हमारे पास यहाँ पे तीन लीड हैं, एक ग्राउंड की लीड है, एक वीसीसी या वोल्टेज की लीड है और एक सिग्नल पिन है। तो कन्वेंशन फॉलो करते हुए मैं ग्राउंड में ब्लैक वायर डाल रहा हूँ और ग्राउंड की पिन को मैं ब्रेडबोर्ड में ग्राउंड की रेल पे अटैच कर रहा हूँ। फिर मैं नेक्स्ट वायर जो है मैं इस लीड को वीसीसी से कनेक्ट कर रहा हूँ और इसको मैं ब्रेडबोर्ड में जो हमारा बैटरी से पॉजिटिव टर्मिनल आ रहा था उस रेड रेल में जोड़ रहा हूँ, और जो सर्वो मोटर की सिग्नल पिन है उसको मैं इस ग्रीन लीड से जोड़ रहा हूँ और उसको मैं दे रहा हूँ 25, A25 पर। और फिर micro:bit में मैं पिन वन पे एक और लीड कनेक्ट कर रहा हूँ और ये ग्रीन कलर की लीड को मैं जो हमारी सर्वो मोटर से सिग्नल पिन आई थी उससे कनेक्ट कर रहा हूँ। तो ये वायरिंग थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड लग रही है बट काफ़ी सिंपल है कि हमने आ, जो हमारा PIR सेंसर था उससे जो तीन पिन आउट थी उनको एक को वीसीसी में दिया है, एक को ग्राउंड में दिया है और एक सिग्नल पिन को हमने A15 ब्रेडबोर्ड में डाला है और E15 जो हमारा है येलो कलर का वायर वो हमारे ब्रेडबोर्ड में ज़ीरो से कनेक्टेड है। और फिर सर्वो मोटर से भी तीन लीड्स आ रही हैं बाहर, एक हमने वीसीसी में दी है, एक हमने ग्राउंड में दी है और सर्वो की सिग्नल पिन हमने यहाँ पर 25 नंबर पे दी है A25 पर। और A25 को फिर हमने जो है इस ग्रीन वायर से micro:bit में यहाँ पर नंबर वन पे ज्वाइन किया है। तो अब हम इसका प्रोग्राम लिखते हैं। हम सर्वो मोटर चलाने के लिए सेटिंग्स में जाके, एक्सटेंशंस में जाके सर्व सर्च कर रहे हैं सर्वो और फिर हम ये सर्वो का एक्सटेंशन ऐड कर रहे हैं। तो हमारे को यहाँ पे ये सर्वो से रिलेटेड कमांड्स मिल गई हैं और इसमें से हम पोजीशन वाला प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहे हैं। और हम यहाँ क्या कह रहे हैं कि जो सर्वो है, जो हमने micro:bit में P1 पिन 1 पे कनेक्ट करी है, अगर मोशन डिटेक्ट होगा, अगर पिन 0 पे मोशन डिटेक्ट होगा तो पहले जो हमारा micro:bit है उसमें जो एलईडीज़ हैं उसमें आइकॉन ये टिक मार्क का हो जाएगा और उसके बाद लेट्स से हम कह रहे हैं कि सर्वो जो है वो 180 डिग्रीज पर होगी एंगल उसका। और फिर हम कह रहे हैं कि एल्स अगर मोशन डिटेक्ट नहीं हो रहा होगा तो PIR सेंसर जो है उसकी सिग्नल पिन लो होगी और micro:bit जो है वो ये क्रॉस की आइकॉन दिखाएगा और इस पोजीशन पे सर्वो जो है वो ज़ीरो डिग्री पे हो जाएगी। तो अब मैं इस प्रोग्राम को डाउनलोड कर रहा हूँ micro:bit पर। तो ये हमारा प्रोग्राम जो है ये डाउनलोड हो गया। तो अब हम यहाँ पे हमारे को ये क्रॉस नज़र आ रहा है क्योंकि अभी जो हमारा PIR सेंसर है वो कोई मोशन नहीं डिटेक्ट कर रहा है, इसकी वजह से यहाँ क्रॉस है और जो हमारी सर्वो है वो अभी ज़ीरो डिग्री पर है। फिर अगर यहाँ पे मोशन होता है, हमारा हमारे को टिक मिल गया और साथ ही हमारी जो सर्वो थी वो उसका एंगल बदल गया। तो हम इसको फिर से ट्राई करके देख सकते हैं। अगर मोशन हुआ तो हमारे को यहाँ पे टिक मिला और हमारी सर्वो जो थी उसका एंगल बदल गया। जब मोशन डिटेक्ट होना बंद हो गया तो हमारी सर्वो रीसेट हो गई। तो इस तरीके से हम PIR सेंसर और micro:bit यूज़ करते हुए हम एक छोटा सा प्रोग्राम लिखकर सर्वो को कंट्रोल कर सकते हैं और उस सर्वो से फिर हम जो भी चाहें वो हम चला सकते हैं। जैसे यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं दिखा रहा हूँ कि एक दरवाज़ा कैसे खुल रहा है, बट ये तो आपकी इमेजिनेशन पे डिपेंड करता है कि आप इस प्रोजेक्ट के क्या यूजेस सोच सकते हो। सर्वो से मे बी हम सर्वो के बदले यहाँ अलार्म लगा सकते थे, सर्वो के बदले हम यहाँ पर लाइट लगा सकते थे, और जो भी हम यहाँ लगाते ये वो चीज़ें सब जो हैं वो मोशन डिटेक्शन पे बेस्ड होती हैं। तो आई होप आपको समझ में आया कि PIR सेंसर कैसे चलता है, सर्वो कैसे चलती है और इन दोनों को हम micro:bit से कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये समझते हुए आप अब अपनी इमेजिनेशन यूज़ करते हुए मस्त प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं।